हेलो दोस्तों, मैं मोहित तोमर आपका PCM subject learning channel में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज का जो हमारा topic है वह है वैधुत धारिता। तो दोस्तों आज मैं आपको Physics में वैधुत धारिता की परिभाषा, सूत्र, मात्रक व विमा बताऊंगा। तो दोस्तों यदि आप रोजाना क्लास 12 NCERT की Physics, केमिस्ट्री, Math की इसी प्रकार की वीडियो पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए तथा उसके आगे की बेल आइकन घंटी भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो दोस्तों आपको वैधुत धारिता की परिभाषा लिखने से पहले आपको समझना होगा कि ये धारिता क्या चीज़ होती है। तो दोस्तों धारिता का अर्थ होता है धारण करने की क्षमता। तो दोस्तों क्या अर्थ होता है धारिता का? धारण करने की क्षमता। तो दोस्तों यदि किसी वस्तु में धारण करने की क्षमता है तो दोस्तों वह वस्तु धारिता कहलाएगी। क्या कहलाएगी? धारिता कहलाएगी। तो दोस्तों आप समझ गए होंगे कि धारिता हम किसे कहते हैं। अब दोस्तों आप समझिए कि वैधुत धारिता किसे कहते हैं। तो दोस्तों यदि किसी चालक में वैद्युत धारण करने की क्षमता है तो वह चालक वैधुत धारिता कहलाएगा। क्या कहलाएगा? वैधुत धारिता कहलाएगा। तो दोस्तों आप वैधुत धारिता को समझ गए होंगे अच्छी तरह से कि वैधुत धारिता होती क्या है। अब दोस्तों आप वैधुत धारिता की परिभाषा कैसे लिखेंगे ये समझ लीजिए। जब किसी चालक में आवेश संचित किया जाता है तो चालक की आवेश धारण करने की यह क्षमता उसकी वैधुत धारिता कहलाती है। तो दोस्तों आप अच्छी तरह समझ गए होंगे कि आपको वैधुत धारिता की परिभाषा कैसे लिखनी है। अब बात आती है कि वैधुत धारिता का सूत्र कैसे सिद्ध करेंगे। तो दोस्तों आपको वैधुत धारिता का सूत्र सिद्ध करने के लिए लिखना होगा, चालक को दिया आवेश क्यू, चालक में उत्पन्न विभवांतर V के अनुपाती होता है। तो दोस्तों आप जानते हैं कि हम आवेश को Q से और विभवांतर को V से निरूपित करते हैं। दोस्तों जब हम किसी चालक में आवेश प्रवाहित करते हैं तो उस आवेश के कारण उस चालक में विभवांतर V उत्पन्न हो जाता है, तब वह विभवांतर V आवेश के अनुपाती होता है। तो हम लिख सकते हैं Q अनुपाती V। क्या लिख सकते हैं? Q अनुपाती V। अब दोस्तों हम क्या करेंगे, अनुपाती को हटा देंगे। तो दोस्तों जब हम अनुपाती को हटाएंगे तो हमारा अनुपाती के स्थान पर C आ जाएगा। क्या आ जाएगा? C आ जाएगा और V का V रह जाएगा। अब दोस्तों आपको क्या करना है, V को आपको लेफ्ट हैंड साइड लेके जाना होगा। तो हम जब V को लेफ्ट हैंड साइड लेके जाएंगे तो ये हमारा हो जाएगा Q अपॉन V क्यू अपॉन वी बराबर सी। तो दोस्तों हमारा ये सूत्र हो जाएगा क्यू अपॉन वी बराबर सी। तो दोस्तों हम इसे दूसरे तरीके से भी लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं सी बराबर क्यू अपॉन वी। दोस्तों हमारा वैधुत धारिता का सूत्र ज्ञात हो चुका है कि जहां सी बराबर, दोस्तों जहां सी हो समझ लीजिए वहाँ क्या है, वहाँ चालक की धारिता है। क्या है? चालक की धारिता है। तो हम यह लिखेंगे सी बराबर चालक की धारिता। तो दोस्तों आप समझ जाइए, और जहाँ सी है तो वहाँ जरूर धारिता है। धारिता को हम सी से ही निरूपित करते हैं। किससे निरूपित करते हैं? सी से निरूपित करते हैं। अब बात करेंगे वैधुत धारिता के मात्रक पर। तो दोस्तों आपको हेडिंग डालनी होगी वैधुत धारिता का मात्रक, और उस हेडिंग में लिखना होगा एसआई पद्धति में वैधुत धारिता का मात्रक कूलाम प्रति वोल्ट या फैरेड है। दोस्तों आपको क्या लिखना होगा वैधुत धारिता के मात्रक में, फिर से समझ लीजिए कि एसआई पद्धति में वैधुत धारिता का मात्रक कूलाम प्रति वोल्ट या फैरेड है। तो दोस्तों आप समझ लीजिए कि वैधुत धारिता का जो मात्रक होता है वह कूलाम प्रति वोल्ट होता है या फिर फैरेड होता है, वो भी एसआई पद्धति में। अब दोस्तों आपको परिभाषा भी क्लियर होगी, सूत्र भी क्लियर हो गया और मात्रक भी क्लियर हो गया। अब बात आती है विमा पर। तो अब मैं आपको समझाऊंगा कि आप वैधुत धारिता की विमा कैसे ज्ञात करेंगे। आपको हेडिंग डालनी होगी वैधुत धारिता की विमा। क्या हेडिंग डालनी होगी? वैधुत धारिता की विमा। तो दोस्तों आपको वैधुत धारिता की विमा ज्ञात करने के लिए कुछ नहीं करना, आपको बस वैधुत धारिता का सूत्र पता होना चाहिए। तो वह मैंने आपको ज्ञात करके दिखाया था कि वैधुत धारिता का जो सूत्र होता है वह होता है सी बराबर क्यू अपॉन वी। क्या होता है? Q upon V. तो दोस्तों यदि आपको सूत्र याद है तो आप विमा एक मिनट में ज्ञात कर लेंगे। तो दोस्तों आप जानते हैं कि हम सी को वैधुत धारिता कहते हैं। क्या कहते हैं? वैधुत धारिता बराबर। तो दोस्तों आप जानते हैं कि हम क्यू को कूलाम कहते हैं। क्या कहते हैं? कूलाम कहते हैं। तो हम यहाँ लिख लेंगे कूलाम अपॉन। दोस्तों आप जानते हैं कि हम वी को वोल्ट कहते हैं। क्या कहते हैं? वोल्ट कहते हैं। तो हम लिख लेंगे वोल्ट। आपको वैधुत धारिता लिखना है। तो दोस्तों फिर आपको क्या करना, आपको कूलाम का मात्रक लिखना है। तो दोस्तों कूलाम का कोई मात्रक नहीं होता, इसलिए हम क्या करेंगे, कूलाम को कूलाम ही रहने देंगे।
अब आपको क्या करना, आपको वोल्ट का मात्रक खोलना। तब वोल्ट का मात्रक होता है जूल अपॉन कूलाम। क्या होता है? जूल अपॉन कूलाम। तो दोस्तों मैंने लिख लिया है जूल अपॉन कूलाम। अब आपको क्या करना, आपको कूलाम के नीचे वन मारना है और आपको जूल की गुणा इस वन में कर देनी है और कूलाम की गुणा ऊपर वाले कूलाम से कर देनी है। तो ये हमारा हो जाएगा बराबर। तो दोस्तों ये हमारा हो जाएगा कूलाम अपॉन वन गुणा कूलाम अपॉन जूल। अब आपको क्या करना, कूलाम की कूलाम से गुणा कर देनी है और जूल की वन से गुणा कर देनी है। तो जब हम कूलाम की कूलाम से गुणा करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा कूलाम लाम का स्क्वायर हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा कूलाम का स्क्वायर। और जूल की गुणा हम वन में करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा जूल। तो दोस्तों अब आपको क्या करना, आपको कूलाम की विमा लिखनी है। तो कूलाम की विमा क्या होती है, ए टी। तो मैं ए टी लिखे देता हूँ। दोस्तों इस पर स्क्वायर चल रहा तो मैं स्क्वायर लिख दूंगा। अब आपको क्या करनी है, जूल की विमा लिखनी है। तो जूल की विमा होती है एम एल माइनस टी और एल। तो दोस्तों ये होती है हमारी जूल की विमा। अब हम क्या करेंगे, इस एल की गुणा इस M L T minus two से कर देंगे। तो जब हम एल की गुणा इस एल से करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा एल का स्क्वायर और ये हमारा रहेगा टी माइनस टू। तो दोस्तों अब दोस्तों आपको क्या करना है, आपको एम एल का स्क्वायर टी माइनस के टू को ऊपर लेके जाना है। तो जब आप ऊपर को लेके जाएंगे इसे, तो जो प्लस की चीज़ है वो माइनस में हो जाएगी, जो माइनस की चीज़ है वो प्लस में हो जाएगी। दोस्तों हम ए टी के स्क्वायर को नहीं रहने देंगे। तो दोस्तों जब हम एम को ऊपर लेके जाएंगे तो ये हो जाएगा हमारा एम माइनस का वन, और जब हम एल स्क्वायर को ऊपर लेके जाएंगे तो ये हो जाएगा हमारा एल माइनस के टू, और जब हम टी माइनस के टू को ऊपर लेके जाएंगे तो ये हमारा हो जाएगा टी प्लस के टू। अब दोस्तों आपको क्या करना है, इस दो की गुणा ए टी के अंदर कर देनी है। तो दोस्तों जब हम दो की गुणा ए टी के अंदर करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा ए का स्क्वायर टी का स्क्वायर, ये हमारा रहेगा M L minus one L minus two T minus two. अब आपको क्या करना है, इन दोनों की गुणा कर देनी है। तो गुणा करने पर क्या होगा, जो घात की चीज़ें हैं वो जुड़ जाएंगी और घट जाएंगी। तो हम पहले एम को देखेंगे, एम का कोई मान है इन दोनों में? नहीं है, तो हम लिख देंगे एम माइनस के वन।
फिर हम देखेंगे एल कहाँ है, तो एल हमारा ये रहा, एल माइनस के टू, क्या ये इसमें है? नहीं है, तो हम इसे लिख देंगे एल माइनस के टू। अब दोस्तों देखिए हमारे पास क्या बचा, अब हमारे पास बचा टी टू। तो देखिए क्या इसमें टी टू है? हाँ दोस्तों इसमें टी टू है। तो दो टी टू और दो टी टू जब जुड़ेंगे तो ये कितने हो जाएंगे? टी फोर हो जाएंगे। कितने हो जाएंगे? टी फोर हो जाएंगे। और दोस्तों हमारे पास क्या बचा, अब दोस्तों हमारे पास बचा ए टू। तो दोस्तों इसमें इसमें कोई ए टू है नहीं, तो हम लिख देंगे ए टू का ए टू। तो दोस्तों ये हमारी ज्ञात हो चुकी है वैधुत धारिता की विमा। क्या ज्ञात हो चुकी है? वैधुत धारिता की विमा। तो दोस्तों आपको वैधुत धारिता की विमा सेम ऐसे ही ज्ञात करनी है। यदि दोस्तों आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करें तथा कोई परेशानी हो तो मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।